इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे series resistors and voltage division. So यहाँ पे हम देख सकते हैं ये एक इलेक्ट्रिक सर्किट है। uh, ये सिंगल लूप सर्किट है क्योंकि यहाँ पे एक ही लूप है या एक ही क्लोज पाथ है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये दो Resistors है, आर वन और आर टू, ये दोनों रेजिस्टर सीरीज़ में है। सो, हम इनको बोल सकते हैं कि ये दोनों रेजिस्टर सीरीज़ में है क्योंकि इन दोनों रेजिस्टर में सेम करंट आई फ्लो हो रहा है। ये दे, हम देख सकते हैं कि करंट आई सेम करंट दोनों Resistors में से जा रहा है, इसलिए हम बोल सकते हैं कि ये दोनों रेजिस्टर सीरीज़ में है। अगर हम ये दोनों रेजिस्टर आर वन और आर टू जब ऐड करेंगे तब हमको एक रेजिस्टेंस मिलेगा, उसको बोलेंगे हम आर इक्विवेलेंट। तो आर इक्विवेलेंट क्या है? इक्विवेलेंट Resistors ऑफ जो भी कुछ Resistors है सीरीज़ में उनकी सम होता है। जो भी कुछ रेजिस्टेंस जैसे आर वन और आर टू सीरीज़ में कनेक्टेड किए, कनेक्ट किए हैं, अगर हम ऐसे Resistors की सम लेते हैं तो आता है, हमको मिलता है इक्विवेलेंट रेजिस्टर। ऐसे एन नंबर ऑफ Resistors की भी हम सम ले सकते हैं और फिर वो उसको हम कहे, कहेंगे कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। तो इक्विवेलेंट रेजिस्टर क्या है? Equivalent resistance of any number of resistor connected in the series is the sum of the individual resistance. मतलब जो भी सर्किट में इंडिविजुअल रेजिस्टेंस जो सीरीज़ में कनेक्ट किए हैं, अगर हम उसकी सम लेते हैं तो हमको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मिलता है। अगर हम एन रेजिस्टर सीरीज़ में कनेक्ट करते हैं तो आर इक्विवेलेंट मतलब जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है, जो सम है इंडिविजुअल रेजिस्टेंस की, वो कैसे लिख सकते हैं हम? R one plus R two up to the R N, मतलब एन जितने भी नंबर ऑफ रेजिस्टेंस है उसकी सम, और इस फॉर्मूले में लिख सकते हैं हम summation of the R N, number of resistance जो भी है उन सब की सम। हम, हम क्या कर सकते हैं, ये जो फिगर वन है, ये फिगर वन का सर्किट हम रिप्लेस कर सकते हैं, जो दो रेजिस्टर है उसके, उसके अलावा हम एक ही Resistors लिखे, रेजिस्टर लेंगे और वो आर इक्विवेलेंट होगा और वो सम होगा ये दोनों Resistors की। हम ये दोनों सर्किट इक्विवेलेंट हो गए। हम इसको इक्विवेलेंट इसलिए बोल सकते हैं कि उनका voltage current relationship at the terminal A and B same है। एंड ये जो अगर हम ऐसा सर्किट बनाते हैं तो एनालिसिस करना है सर्किट में, इलेक्ट्रिकल सर्किट एनालिसिस करना है तो ये इसमें ज़्यादा सिंपल हो जाता है, इसके वजह से हम ऐसा सर्किट बना सकते हैं।
अब हमने, अभी तक हमने देखा कि रेजिस्टर सीरीज में कैसे कनेक्ट होते हैं और आ, मतलब इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होता है। अब हम आ, ये देखेंगे कि Voltage Division कैसे होता है, मतलब इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस कितना वोल्टेज आएगा और इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस कितना वोल्टेज आएगा। ये ये जो सोर्स वोल्टेज है वो कैसे डिवाइड होता है ये हम देखेंगे Voltage Division में। हमको पता है कि ये जो Resistors है वो सीरीज़ में इसके लिए वजह से इन दोनों में से सेम करंट फ्लो हो रहा है। अब हम यहाँ पे ओम्स लॉ अप्लाई करेंगे और V1 और V2 find करेंगे, मतलब दोनों रेजिस्टर के अक्रॉस का वोल्टेज फाइंड करेंगे by applying the Ohm's law. So V1 equal to current I है और रेजिस्टेंस R1 है, so V1 equal to I R one आ जाएगा और V2 जो है वो सेम करंट है और रेजिस्टेंस R2 है, सो I R to आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, ये जो सर्किट है सिंगल लूप सर्किट, इसको हम KVL apply करेंगे। और कैसे अप्लाई करेंगे, इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन ऐसे जाएंगे हम, और हम जो भी साइन हमको फर्स्ट भी हमको जो भी साइन फर्स्ट मिल रहा है वो साइन हम लिखेंगे। So by applying KVL to the loop और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हम मूव करेंगे। तो पहले तो हम V से स्टार्ट करेंगे, सोर्स वोल्टेज से। तो पहले कौन सा साइन मिल रहा है हमको, माइनस मिल रहा है, तो हम माइनस we लिखेंगे, plus V one plus V one और प्लस we to, again हमको प्लस ही मिल रहा है। और वो KVL में क्या होता है, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ में वोल्टेजेस जो भी कुछ है सर्किट में या एलिमेंट्स के अक्रॉस का वोल्टेजेस है उन सब की हम अगर अल्जेब्रिक सम लेते हैं तो वो, वो सम ज़ीरो आती है एज पर KVL। यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो minus V plus V one plus V two ये इक्वेशन है जो हमको KVL से मिला, वो तो पहले हम सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिख लेंगे, V one plus V two equal to V. उसके बाद we one और we to की जो कुछ वैल्यूज़ हमको मिले हैं ओम्स लॉ से वो हम सब्सटीट्यूट करेंगे। So I R one, V one equal to I R one and V two is equal to I R two equal to V. So अब क्या करेंगे हम, आई को कॉमन लेंगे। सो, हमको ऐसा करने के बाद आई मिल जाएगा, आई मिलेगा V divided by R one plus R two. R one plus R two को हमने डिवाइड कर लिया वी से, वी, वी को R one plus R two से डिवाइड किया। अभी ये जो इक्वेशन आया मिला है हमको, हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि V is equal to I into R one plus R two equal to R equivalent put कर सकते हैं, तो I into R equivalent ऐसा भी लिख सकते हैं। Equivalent resistance into current is equal to voltage. So अभी हमको क्या फाइंड करना है, Voltage Division, मतलब वोल्टेज कैसा डिवाइड हो रहा है दोनों रेजिस्टेंस में। तो हम क्या करेंगे, ये जो आई की वैल्यू मिली है वो हम we one में डालेंगे और सेम वैल्यू हम we to में भी पुट करेंगे, तो हमको we one और we to मिल जाएंगे। तो अभी क्या करेंगे हम, V one equal to I R, I is equal to V upon R one plus R two, हम V one equal to I R one में पुट करते हैं। तो V one is equal to I क्या है, V upon R one plus R two और मल्टीप्लाई विथ आर वन। सो हमको ये कैसे मिल रहा है, R one divided by R one plus R two into V, V one equal to, और we to क्या मिल रहा है हमको, V two equal to R, V two is equal to I R two, so R two divided by R one plus R two into V मिल रहा है हमको we to. यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो कुछ सोर्स वोल्टेज है वो दोनों Resistors में डायरेक्ट प्रपोर्शन में डायरेक्ट प्रपोर्शन में डिवाइड हो रहा है। तो अगर रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा तो क्या होगा, वोल्टेज ड्रॉप भी ज़्यादा होगा। अगर रेजिस्टर कम, रेजिस्टेंस कम हुआ तो वोल्टेज ड्रॉप भी कम होगा। तो ये जो प्रिंसिपल है ये यूज़ किया गया है Voltage Division में। एंड सो हम इस सर्किट को बोलेंगे कि जो कुछ सर्किट है ये दिया हुआ उसको हम वोल्टेज डिवाइडर भी बोल सकते हैं। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि अभी हम यहाँ, अभी हमने यहाँ पे सिर्फ दो रेजिस्टेंस लिए हैं। अगर एन Resistors हुए तो वोल्टेज कैसे, वोल्टेज डिवाइडर से कैसे वोल्टेज मिलेगा। अगर वोल्टेज डिवाइडर जो है, अगर वोल्टेज डिवाइडर का सर्किट होता है और उसमें एन रेजिस्टर सीरीज में कनेक्ट किए हैं और सोर्स, सेम सोर्स वोल्टेज है we, then resistor जो आर एन रेजिस्टर होगा उसके अक्रॉस का ड्रॉप कैसे निकालेंगे, मतलब वी एन, तो फिर आर एन आ जाएगा ऊपर न्यूमरेटर में और डिवाइडेड बाय जो भी कुछ Resistors है उन सब रेजिस्टर की सम आ जाएगी और मल्टीप्लाइड विथ सोर्स वोल्टेज। ये था Series Resistors और Voltage Division का कंसेप्ट।